अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, अपनी नई वीडियो के साथ हाज़िर हूँ। आज की मेरी वीडियो जैसा कि आपने देखा सूप के मुतालिक है। इसके लिए जिन इंग्रेडिएंट्स की हमें ज़रूरत पड़ेगी, चिकन लिया है मैंने एक ब्रेस्ट और उसको जूलियन कट में ऐसे लंबा लंबा काट लिया है। आप जैसे चाहें काट सकते हैं। अंडे तीन अदद, कैरेट लिए मैंने तीन अदद, कैप्सिकम और कैबेज। कॉर्नफ्लोर का पूरा एक बॉक्स डाला है मैंने इसमें, विनेगर में ग्रीन चिलीज डिप करके काटी हैं। चिली सॉस और soya sauce five tablespoons, black pepper two tablespoons और अजीनोमोटो टू टेबल स्पून्स। चलें अब हम इसकी प्रिपरेशन की तरफ चलते हैं। सबसे पहले हमने चिकन को उबाल लेना है अच्छी तरह और इसमें अजीनोमोटो डाल देना है। अब इसको तकरीबन 15 से 20 मिनट तक खूब अच्छी तरह बॉईल कर लेना है। इस पर हमने सारी वेजिस को ऐड कर देना है। काली मिर्च को भी साथ शामिल कर देना है और सादा नमक भी डाल देना है। अब इसको अच्छी तरह जब 15 से 20 मिनट बॉयल आ जाए तो हमने पाँच चम्मच चिली सॉस और पाँच ही चम्मच सोया सॉस ऐड करनी है। सिरका पाँच चम्मच डालना है और फिर कॉर्नफ्लोर को अच्छी तरह पानी में मिक्स करके उसका एक लिक्विड तैयार कर लेना है। अच्छी तरह इसको मिक्स कीजिएगा ताकि इसमें किसी किस्म के लम्स नहीं रहने चाहिए। इस तरह जब हमारा बिल्कुल बैटर तैयार हो जाता है तो अब हम उसको सूप में डालकर हल्के से साथ साथ चम्मच भी चलाते चले जाएंगे। तीन अदद अंडों को अच्छी तरह फेंट लिया है। इनको खूब अच्छी तरह फेंटना है ताकि इनमें अच्छी सी एक फॉर्म तैयार हो जाए। अब पहले तो थोड़ा सा अंडा हमने बिल्कुल इस सूप की ऊपर वाली सतह पे डालना है और उसको इसी तरह चमचे की बैक साइड से अच्छी तरह मैश कर लेना है। इससे हमारे सूप में बहुत अच्छी लुक पैदा होती है। और बाकी के अंडे को ऐसे ऐड डालकर कुछ देर के लिए रुक जाना है। और हमेशा कॉर्नफ्लोर के बाद में अंडा डालिएगा, वरना आपके सूप में बहुत स्मेल पैदा हो जाएगी। एक या दो मिनट के बाद ये सूप मुकम्मल तौर पर तैयार होगा। हम इसे डिश आउट करके आपके सामने इसकी प्रेजेंटेशन देते हैं।
वैसे तो मैंने इसमें सब कुछ डाल के इसको अच्छी तरह बनाया है, लेकिन आप अगर स्पाइस चाहते हैं तो इसमें और भी चीज़ें शामिल कर सकते हैं। अगर आपको ये पसंद आए तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और लाइक कमेंट में मुझे अपनी राय से आगाह कीजिएगा। Thank you very much. अल्लाह हाफिज़।